हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम पढ़ेंगे राजस्थान की स्थापत्य कला के बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न। क्वेश्चन नंबर एक, थेवा कला के किस कलाकार को भारत सरकार द्वारा वर्ष दो हज़ार पंद्रह में पद्मश्री से नवाजा गया है? Option A Anil Soni, option B Mahesh Raj Soni, option C Nathuji Soni, option D Vijay Soni. इसका आंसर होगा option B Mahesh Raj Soni. Question number दो, फड़ से संबंधित श्रीलाल जोशी किस जिले के निवासी हैं? Option A Churu, option B Udaipur, option C Sikar, option D Bhilwara. इसका आंसर होगा option D Bhilwara. Question number तीन, राजस्थानी लोक चित्र शैली में पाने हैं। ऑप्शन ए लकड़ी का चित्रण, ऑप्शन बी हाथी दांत पर चित्रण, ऑप्शन सी कपड़े पर चित्रण, ऑप्शन डी कागज पर चित्रण। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी कागज पर चित्रण। क्वेश्चन नंबर चार, राजस्थान में कहाँ पर प्रसिद्ध मीनाकारी के गहने बनाए जाते हैं? Option A Jodhpur, option B Bharatpur, option C Lahore, option D Jaipur. इसका आंसर होगा option D Jaipur. Question number पांच, किन बर्तनों पर जयपुर पोटरी का चित्रांकन प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए चीनी मिट्टी के बर्तनों पर, ऑप्शन बी पीतल के बर्तनों पर, ऑप्शन सी कांच और चीनी के बर्तनों पर, ऑप्शन डी केवल तांबे के बर्तनों पर। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी कांच और चीनी के बर्तनों पर। क्वेश्चन नंबर छह, सोजत किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए कठपुतली, ऑप्शन बी लाख की चूड़ियां, option C mehndi, option D हल्दी। इसका आंसर होगा option C mehndi. Question number सात, निम्न में से सत्य कथन की पहचान करें। ऑप्शन ए रंगाई करने वालों को छिपा कहा जाता है, ऑप्शन बी बंधेज कारीगरों को चढ़वा कहा जाता है, ऑप्शन सी कुएं बनाने वाले को चेजारा कहा जाता है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, बांसवाड़ा जिले में चंदूजी का गाड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए पेपर मेसी के लिए, ऑप्शन बी आम पापड़ के लिए, ऑप्शन सी तीर कमान के लिए, ऑप्शन डी इनमें से सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तीर कमान के लिए। पेपर मेसी जयपुर की प्रसिद्ध है, आम के पापड़ बांसवाड़ा के प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर नौ, ब्लू पोट्री पर किस व्यक्ति को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है?
Option A Kirpal Singh Rawat, option B Kirpal Singh Kumawat, option C Kirpal Singh Shekhawat, option D Kishanlal Patwa. इसका आंसर होगा option C Kirpal Singh Shekhawat. Question number दस, राजस्थान में ब्लू पोट्री का प्रसिद्ध केंद्र है। Option A Udaipur, option B Jaipur, option C Kota, option D Alwar. इसका आंसर होगा option B Jaipur. Question number ग्यारह, उदयपुर में लकड़ी के खिलौने बनाए जाते हैं तो शाहपुरा में क्या बनाया जाता है? ऑप्शन ए साड़ियाँ, ऑप्शन बी मिट्टी के खिलौने, ऑप्शन सी फड़ पेंटिंग, ऑप्शन डी लहरिए। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी फड़ पेंटिंग। क्वेश्चन नंबर बारह, भारतीय लोक कला मंडल कहाँ स्थित है? Option A Udaipur, option B Ajmer, option C Jodhpur, option D Jaipur. इसका आंसर होगा option A Udaipur. Question number तेरह, शरीर को सुसज्जित करने की दृष्टि से शरीर के ऊपर की चमड़ी खोदकर उसमें काला रंग भरने को कहा जाता है। Option A Kothiya, option B Godna, option C Kavad, option D फड़। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी गोंदना। क्वेश्चन नंबर चौदह, नाथीबाई एवं पार्वती रायका का संबंध किस कला से है? ऑप्शन ए थेवा कला, ऑप्शन बी कुंदन कला, option C blue pottery, option D meenakari. इसका आंसर होगा option C blue pottery. Question number पंद्रह, लकड़ी के कलात्मक फर्नीचर के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र है। Option A Shekhawati, option B Hadoti, option C Mewar, option D Marwar. इसका आंसर होगा option A Shekhawati. Question number सोलह, सांझी कब मनाई जाती है? ऑप्शन ए होली पर, ऑप्शन बी दिवाली पर, ऑप्शन सी श्राद्ध पक्ष में, ऑप्शन डी तीज पर। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी श्राद्ध पक्ष में। सांझी श्राद्ध पक्ष में मनाई जाती है। कुंवारी लड़कियां सफेदी से पुती दीवारों पर गोबर से आकार बनाती हैं। सांझी को माता पार्वती मानकर अच्छे घर वर की कामना करती हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, बादला नामक पानी का बर्तन कहाँ के प्रसिद्ध हैं? Option A Jaisalmer, option B Barmer, option C Jodhpur, option D Nagaur. इसका आंसर होगा option C Jodhpur. Question number अठारह, राजस्थान में काठ से बनी कलात्मक चित्रांकन से युक्त कठपुतलियां बनाने का कार्य कहाँ किया जाता है? ऑप्शन ए नागौर में, ऑप्शन बी उदयपुर में, ऑप्शन सी जयपुर में, ऑप्शन डी सवाई माधोपुर में। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी उदयपुर में।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राजस्थान में विभिन्न उत्सवों व त्योहारों पर देवी देवताओं के कागज पर बने चित्र कहलाते हैं। ऑप्शन ए फड़, ऑप्शन बी मांडना, ऑप्शन सी मेहंदी, ऑप्शन डी पाने। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी पाने। क्वेश्चन नंबर बीस, केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय ने किस राज्य को हैंडीक्राफ्ट स्टेट का दर्जा दिया है? Option A Haryana, option B Madhya Pradesh, option C Gujarat, option D Rajasthan. इसका आंसर होगा option D Rajasthan. Question number इक्कीस, डूंगर शाही ओढ़नियां कहाँ पर बनाई जाती हैं? Option A Dungarpur, option B Udaipur, option C Jodhpur, option D Bikaner. इसका आंसर होगा option C Jodhpur. Question number बाईस, उदय शाही सिक्का कहाँ का प्रसिद्ध है? Option A Dungarpur, option B Banswara, option C Udaipur, option D Barmer. इसका आंसर होगा option A Dungarpur. Question number तेईस, छापने के कार्य के लिए छिप्पे राजस्थान में किस राज्य से लाए जाते हैं? Option A Uttar Pradesh, option B Gujarat, option C Haryana, option D Madhya Pradesh. इसका आंसर होगा option B Gujarat. Question number चौबीस, राजस्थान में प्रसिद्ध कलाकार मांगीलाल मिस्त्री का संबंध है। ऑप्शन ए कावड़ से, ऑप्शन बी कठपुतली, ऑप्शन सी फड़ से, ऑप्शन डी मीनाकारी से। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कावड़ से। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, राजस्थान में सुनहरे धागे से जो कढ़ाई का कार्य किया जाता है क्या कहलाता है? Option A Mukesh, option B zardozi, option C कसीदाकारी, option D इनमें से सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जरदोजी। मुकेश सूती धागों से कढ़ाई की जाती है, उस धागे को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, राजस्थान के प्रसिद्ध लोक कला बेवाण है। ऑप्शन ए लकड़ी से निर्मित सिंहासन जिस पर ठाकुर जी की मूर्ति को श्रृंगारित करके बिठाया जाता है। ऑप्शन बी खादी के कपड़े पर लोक देवता के जीवन के चित्रों के माध्यम से प्रस्तुत करता है। ऑप्शन सी कपाटों युक्त लकड़ी से निर्मित मंदिर नुमा आकृति। ऑप्शन डी लकड़ी से निर्मित तलवार नुमा आकृति जिसका उपयोग रामलीला नाटक में किया जाता है। इसका आंसर होगा बेवाण लकड़ी से निर्मित सिंहासन जिस पर ठाकुर जी की मूर्ति को श्रृंगारित करके बैठाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, राजस्थान में हस्तशिल्प उद्योग के विकास में सहयोगी महत्वपूर्ण संस्था है। ऑप्शन ए हथकरघा विकास निगम, ऑप्शन बी उद्योग निदेशालय, ऑप्शन सी राजस्थान वित्त निगम, ऑप्शन डी राजस्थान लघु उद्योग निगम। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी राजस्थान लघु उद्योग निगम।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, लप्पा, लप्पी, किरण, मुकेश, बाकड़ी, गोखरू यह सब किसके नाम है? ऑप्शन ए दुल्हन के जूतों के नाम है, ऑप्शन बी दुल्हन की साड़ियों के नाम, ऑप्शन सी मोठ की अधिक पैदावार देने वाली किस्म, ऑप्शन डी गोटे के विभिन्न प्रकार। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी गोटे के विभिन्न प्रकार। क्वेश्चन नंबर उनतीस, काष्ठ कला प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए बस्सी चित्तौड़गढ़ की, option B Kushalgarh Banswara, option C Beawar Ajmer, option D Pindwara Sirohi. इसका आंसर होगा option A Bassi Chittorgarh. Question number तीस, सोने एवं प्लेटिनम के आभूषणों में रत्नों की जड़ाई कहलाती है। ऑप्शन ए चिताई, ऑप्शन बी कुंदन कला, ऑप्शन सी चट्टापट्टी, ऑप्शन डी पच्चीकारी। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी कुंदन कला। क्वेश्चन नंबर इकतीस, शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों में शिल्पकारों को सहायता देने हेतु योजना का क्या नाम है? ऑप्शन ए शिल्पकला योजना, ऑप्शन बी शिल्पबाड़ी योजना, ऑप्शन सी हस्तशिल्प विकास योजना, ऑप्शन डी राजस्थान हस्तशिल्प योजना। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी शिल्पबाड़ी योजना। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, राज्य में कागज जैसे पतले पतरे पर मीनाकारी का कार्य राज्य में कहाँ किया जाता है? Option A Bikaner, option B Udaipur, option C Jodhpur, option D Jaisalmer. इसका आंसर होगा option A Bikaner. Question number तैंतीस, मारवाड़ शैली का दूसरा क्या नाम है? ऑप्शन ए जोधपुर शैली, ऑप्शन बी हाड़ौती शैली, ऑप्शन सी बीकानेर शैली, ऑप्शन डी बूंदी शैली। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए जोधपुर शैली। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, श्री अब्दुल गफूर खां, इम्तियाज अली तथा अबुल रजाक कुरैशी किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए कुंदन कला, ऑप्शन बी मीनाकारी कला, ऑप्शन सी पत्थर पर कारीगरी, ऑप्शन डी पीतल पर खुदाई। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी पीतल पर खुदाई। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, कोटा शैली को किसने स्थापित किया था? Option A Ramaldev, option B Maharawal Ram Singh, option C Jai Singh, option D Rao Surjan Singh. इसका आंसर होगा option B Maharawal Ram Singh. Question number छत्तीस, ब्लू पोट्री का सर्वाधिक विकास जयपुर के किस शासक के समय हुआ था? ऑप्शन ए सवाई राम सिंह द्वितीय, option B Sawai Pratap Singh, option C Sawai Jai Singh प्रथम, ऑप्शन डी सवाई मानसिंह प्रथम। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए सवाई राम सिंह द्वितीय।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों में भीति चित्र किस नगर में बनाए जाते हैं? Option A Churu, option B Bikaner, option C Ajmer, option D Jodhpur. इसका आंसर होगा option B Bikaner. Question number अड़तीस, नमदे कहाँ के प्रसिद्ध हैं? Option A Tonk, option B Kota, option C Bundi, option D Jaipur. इसका आंसर होगा option A Tonk. Question number उनचालीस, राजस्थान में ब्लू पोट्री की दस्तकारी का उद्भव कहाँ से हुआ? Option A Iraq, option B Persia Iran से, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी अफगानिस्तान। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी पर्सिया ईरान से। क्वेश्चन नंबर चालीस, लोई कहाँ की प्रमुख है? Option A Bikaner, option B Jodhpur, option C Jalore, option D Pali. इसका आंसर होगा option A Bikaner. Question number इकतालीस, कसीदा वाली जूतियां कहाँ की प्रसिद्ध हैं? Option A Jalore, option B Udaipur, option C Jodhpur, option D Kota. इसका आंसर होगा option A Jalore. Question number बयालीस, तारकसी के जेवर कहाँ के प्रसिद्ध हैं? Option A Nathdwara, option B Jaipur, option C Jodhpur, option D Nagaur. इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नाथद्वारा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, कठपुतलियां कहाँ की प्रसिद्ध हैं? Option A Udaipur, option B Nagaur, option C Kota, option D Pratapgarh. इसका आंसर होगा option A Udaipur. Question number चौवालीस, उदयपुर में निम्न में से कौन सी कला प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए काष्ठ कला, ऑप्शन बी खेसले, ऑप्शन सी लोई, ऑप्शन डी कठपुतलियां। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी कठपुतलियां। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, राव द्वारकादास चूड़ावत द्वारा किस शैली का विकास हुआ था? ऑप्शन ए देवगढ़ शैली, ऑप्शन बी डुडाड़ शैली, ऑप्शन सी आमेर शैली, ऑप्शन डी कोटा शैली। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए देवगढ़ शैली। क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्न में से सुमेलित है। ऑप्शन ए लकड़ी की कठपुतलियां उदयपुर की प्रसिद्ध है, ऑप्शन बी हाथी दांत का काम जयपुर का प्रसिद्ध है, ऑप्शन सी पेपर मेसी की कला जयपुर की प्रसिद्ध है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी सही है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, वियना व फारसी गलीचे कहाँ के प्रसिद्ध हैं? Option A Bikaner, option B Jodhpur, option C Barmer, option D Kota. इसका आंसर होगा option A Bikaner. Question number अड़तालीस, पीतल की खुदाई, घिसाई एवं पेंटिंग्स में निम्न में से कहाँ की प्रसिद्ध हैं? Option A Jaipur, option B Alwar, option C Dausa, option D Kota. इसका आंसर होगा option A Jaipur. Question number उनचालीस, निम्न में से असत्य कथन बताइए।
ऑप्शन ए बेवाण एक प्रकार का काष्ठ मंदिर है जिसे मिनिएचर वुड टेम्पल कहा जाता है। ऑप्शन बी कावड़ एक मंदिर नुमा काष्ठ कलाकृति होती है जिसमें कई द्वार बने होते हैं। ऑप्शन सी चित्तौड़गढ़ जिले का बस्सी गांव काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सत्य है। क्वेश्चन नंबर पचास, निम्न में से कुदरत सिंह को पद्मश्री से किस हस्तशिल्प कला से सम्मानित किया है? Option A blue pottery, option B meenakari, option C lakh का आभूषण, ऑप्शन डी टेराकोटा। इसका आंसर होगा option B meenakari. Question number इक्यावन, बस्सी की काष्ठ कला किस जिले से संबंधित है? Option A Chittorgarh, option B Dausa, option C Alwar, option D Jaipur. इसका आंसर होगा option A Chittorgarh. Question number बावन, राजस्थान में मूर्तिकला का व्यवस्थित विकास किस काल में हुआ? ऑप्शन ए मौर्य काल, ऑप्शन बी सातवाहन काल, ऑप्शन सी गुप्त काल, ऑप्शन डी मुगल काल। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मौर्य काल। क्वेश्चन नंबर तिरपन, राजस्थान में हस्तशिल्प डिजाइन एवं विकास केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Sanganer, option B Jodhpur, option C Udaipur, option D Jaipur. इसका आंसर होगा option D Jaipur. Question number चौवन, लाख का सर्वाधिक काम होता है? Option A Jaipur, option B Kota, option C Udaipur, option D Jodhpur. इसका आंसर होगा option A Jaipur. Question number पचपन, ऊंटों की खाल पर सोने चांदी का कलात्मक अंकन कहलाता है। Option A paper mache, option B terracotta, option C उस्ता कला, ऑप्शन डी इनमें से सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी उस्ता कला। क्वेश्चन नंबर छप्पन, गोफण, गिलोल, पंचाणी किससे संबंधित हैं? ऑप्शन ए विवाह के अवसर पर दुल्हन की लाई गई चप्पल, ऑप्शन बी तलवार के प्रकार, ऑप्शन सी खेतों में पशुओं को भगाने व पक्षियों को उड़ाने के लिए बनाए गए औजार, ऑप्शन डी इनमें से सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी खेतों में पशुओं को भगाने व पक्षियों को उड़ाने के लिए बनाया गया औजार है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, भारत सरकार ने कृपाल सिंह शेखावत को किस कला के प्रचार करने के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? Option A meenakari, option B Thewa कला, option C blue pottery, option D इनमें से सभी। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ब्लू पोट्री। धन्यवाद।